बक्री के बच्चों में सर्दी जुखाम खासी हो गया है घर बैठे इलाज कैसे करें जानना चाहते हैं देखना चाहते हैं देखिए वीडियो बहुत कारगार और योगी वीडियो है तो नमस्कार जो भाई जुड़े हैं उनका भी और जो नए जुड़ने वाले उनका भी तैदिल से धन्यवाद कि आप लोग हमारे चैनल को रहने इतना प्यार महबबत दे रहे हैं इसी तरह प्यार महबबत बनाए रखें कि हम ऐसे ऐसे नए नए वीडियो लाके रहें किसान मित्रो अभी जो मोसम चल रहा है उसमें बकरियों में छोटे बच्चों में सर्दी लगना जुकाम लगना यानि नाक से पानी आना सांस लेने समय आवाज आना घर घर की दूद कम पीना या भी खाने पीने में रूची ना होना कभी कभी खाना पीना छोड़ देना ऐसी सिकायते होना अभी फाम पर ये सब प्रोब्लम देखने को ज़्यादा मिल रही है तो इस समस्या का क्या समधान है तो आज एक ऐसा पाउडर बताने जा रहा हूँ साथ में एक ऐसा सिरफ बताने जा रहा हूँ यदि दोनों को मिला कर दे दिये तो प्रोब्लम सोल हो जाएगी सबसे पहले हम लेते हैं पाउडर टेटरा साइकलीन पाउडर जो एक परकार का एंटिवाइटिक है और बहुत अच्छा ये काम भी करता है आप इसे तीन से चा काम खांसी कोई भी इनफेक्शन है तो बच्चों में टेटरा साइकलीन पाउडर बच्चों में ये बहुत गजब का काम करती है ये पाउडर एक ग्राम में पचास एमजी आता है तो देना कितना है तो एक ग्राम प्रती पांच से साथ केजी बोडी वेट पर घोल कर पिला रहेगा दियान रखें कि पानी को गरम करके उसके बाद ठंडा करके पाउडर को गोल कर पिलाया जाए तो फाइदा जाइदा करता है अब हम सिरफ भी देख लेते हैं तो बहुत अच्छा काम करता है वो है कालपोल पेरा सिटामोल की सिरफ है कालपोल के बारे में हम पहले भी बता चुके हैं जो गजब का रिजल देता है दोज की बात करें तो पांच केजी पर धाई एमेल दे सकते हैं आप कोई भी मेडिसीन यूद करने से पहले अपने पशू चिकितसक की सलाह से ही दे तो फाइदा अच्छा और बहुत जादा करेगा कारण के कुछ ऐसी दव बाईयां नहीं काम करती है ये कौन बताएगा तो आपको पसूश चिकितस ही बता पाएंगे आप दो से तीन दीन तक देते हैं तो ठीक हो जाएगा यदि ठीक नहीं होते हैं तो आपको इंजेक्शन के तरफ जाना पड़ेगा लेकिन इंजेक्शन के बारे में वगेर ठीक किया जा सकता है आप हमेशा जूड कर आप हमसे जूड कर ऑनलाइन से जूड सकते हैं एक बार टेनिंग किझेगा और जीवन भर इसका फायदा उठाएगा।